तो बात करेंगे Uttarakhand के बारे में। Uttarakhand में ajay Kothiyal जो कि एक कर्नल हैं, सेना के सिपाही थे, पूर्व सेना के सिपाही, उन्होंने aam Aadmi party को ज्वाइन कर लिया है, जिससे राज्य के समीकरण बदल चुके हैं। Aam Aadmi party एक तीसरे विकल्प के रूप में आ चुकी है और साफ-साफ जाहिर है कि Congress के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। वहीं bjp को थोड़ा फायदा भी हो सकता है भाई, क्योंकि जो एंटी bjp वोट है कहीं वो आपकी तरफ चला गया, Congress की तरफ नहीं गया, तो ऐसा हो सकता है कि bjp आराम से चुनाव जीत जाए और Congress और आप तीसरे और दूसरे नंबर के लिए एक दूसरे को पीटती रहें और लड़ती रहें। दोस्तों ऐसा हो सकता है Uttarakhand के चुनाव में। जी हाँ दोस्तों, Uttarakhand के चुनाव में आपको तो पता ही है भाई, Uttarakhand के चुनाव में लोकसभा में भैया साठ परसेंट वोट शेयर मिला था भारतीय जनता पार्टी को। कपड़ा फाड़ होली खेली थी Congress के साथ, कपड़े फाड़ फाड़ के हरा दिया था चुनाव, बुरी तरीके से परास्त कर दिया था। पांचों की पांचों लोकसभा सीटें bjp के खाते में गई थी और लगभग भाई बहुत बड़ी मार्जिन से bjp असेंबली सेगमेंट्स में विधानसभा में आगे चल रही थी। और उसके साथ अब खबर आ रही है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत को जब हटाया गया था, उसके बाद तीरथ सिंह रावत को लाया गया, तो जो त्रिवेंद्र सिंह रावत थे उन्होंने बहुत ही बेकार काम किया था, घटिया काम किया था, इसलिए bjp ने उनको बदल दिया। और बदलने का साफ-साफ रीजन ये है कि एबीपी न्यूज का एक सर्वे आया था, कौन सबसे बढ़िया है मुख्यमंत्री, इसमें योगी आदित्यनाथ जी नंबर वन पे थे, काफी अच्छे अच्छे लोग उस पे नंबर वन नंबर दो पे थे, लेकिन जो दूसरे नंबर का कैडर था तीरथ सिंह रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत बहुत ही बेकार मुख्यमंत्री थे भाई, देश में दूसरे नंबर पर थे, दूसरे नंबर पर ये सब मुख्यमंत्री थे। तो साफ साफ जाहिर देख सकते हो भाई कि bjp को इनको बदलना बहुत ज़रूरी था, एंटी इनकम्बेंसी बहुत बड़ी मात्रा में थी। वहीं एक सर्वे आया था एबीपी सी वोटर का, उसमें बताया गया था aam Aadmi party को नौ परसेंट वोट या दस परसेंट वोट शेयर मिल सकते हैं ajay Kothiyal के शामिल होने से पहले। तो ajay Kothiyal के शामिल होने से पहले अगर नौ परसेंट वोट शेयर है तो, तो उसके बाद शायद उनका वोट शेयर बढ़े और तीसरे विकल्प के रूप में बढ़े, तो शायद Congress का वोट जो जा रहा है, जो bjp से नाराज़ वोटर हैं वो Congress की तरफ बढ़ रहे हैं, अगर वो aam Aadmi party की तरफ बढ़ गए तो तीसरा विकल्प aam Aadmi party बन सकती है। ajay Kothiyal वो हैं जिन्होंने केदारनाथ पुनर्निर्माण में अहम योगदान निभाया था। और वहीं बात करते हैं ajay Kothiyal की, तो जो यूथ फाउंडेशन चलाते हैं, जो आर्मी के नौजवानों को तैयार करते हैं, मतलब आप समझ सकते हो बड़े-बड़े अधिकारी सेना के उन्हीं की वजह से सिलेक्ट हुए हैं, बहुत बड़े पैरामिलिट्री में आर्मी के नौजवान जाते हैं, तो एक बड़ा चेहरा ajay Kothiyal हैं। और मुझे लगता है इसके बाद Uttarakhand चुनाव की जंग काफ़ी दिलचस्प हो चुकी है।
देखते हैं कौन जीतने वाला है। भाई कोई भी जीत सकता है भाई, मैं ये तो नहीं कहूँगा भाई कौन जीतेगा, क्योंकि भैया मैंने बंगाल पे किया था कि भाई BJP जीत रही है, तब ओपिनियन पोल कुछ बता रहे थे, तो भैया वो हार गई, तो लोग हंस रहे मेरे ऊपर। ऐसा भाई अब ये तो नहीं बताऊंगा कौन जीतने वाला है, पर ये बताऊंगा एज किसको है। और अभी तो कोई ओपिनियन पोल आया नहीं, इसलिए बताऊंगा भी नहीं। तो देखते हैं चुनाव में क्या होने वाला है। मैं लगातार चुनाव पे वीडियो बनाने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को दोस्तों। Thank you. जय वंदे मातरम, भारत माता की।